अब देखे हफते भर पहले ही योगी सरकार ने अपना सबसे बड़ा बजट पेश किया था बजट में कई लोगों को 1 ट्रिलियन के सपने की जलक दिखी तो कई लोगों को नहीं भी दिखी दरसल 1 ट्रिलियन कहना आसान है और करना बहुत मुश्किल अगर देशों की बात करें तो दुनिया में ऐसे कई देश हैं जिन्होंने 1 ट्रिलियन के सपने को छोड़ दिया है और कई ऐसे भी हैं जिन्होंने हासल कर लिया है उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदित तनात ग्रीज के प्रदान मंत्रे किरिया कोसमित सोताकिस और सौधी अरब के क्राउंस प्रिंस मुहंबत बिन सल्मान आप सोच रहे होंगे कि दुनिया के तीन अलग-अलग हिस्सों में राज कर रहे इन निताओं का आपस में क्या कनक्षन है इन तीनों का सीधे तो कोई कनक्षन नहीं है लेकिन जो एक चीज इन्हें जोड़ती है वो है अर्थववस्था योगी आदित नात आज उस जगा पर हैं जहां ग्रीज के प्रदान मंत्रे किरिया कोसमित सोताकिस है मान लीजे कि अगर उत्तर प्रदेश एक देश होता तो फिल हाल उत्तर प्रदेश और ग्रीज अर्थववस्था के मामले में एक जगा पर खड़े हैं यूपी की अर्थववस्था इस वक्त 220 बिलियन डॉलर यानी करीब 17 लाग करोड रुपे की है आईमेफ के मुताबिक ग्रीज की अर्थववस्था भी इस साल 222 बिलियन डॉलर रहने वाली है और दुनिया की सबसे बड़ी अर्थववस्था में वो 54 नमबर पर रहेगा यानी यूपी भी दुनिया में 54 वी सबसे बड़ी अर्थववस्था है ग्रीज और उत्तर प्रदेश की तुलना यहीं खत्म हो जाती है क्योंकि यूपी के सियम योगी आदितिनात में अगले 5 साल में यूपी को वन ट्रिलियन की अर्थववस्था बनाने का लक्ष रखा है जबकि ग्रीज के प्रदान मंत्री का ऐसा कोई लक्ष नहीं है ऐसे में योगी आदितिनात को उन देशों की तरफ देखना पड़ेगा जो इस साल वन ट्रिलियन की अंकले को चूने वाले है वो देश है नीधरलेंड्स और सौधी अरब सौधी अरब की क्राउंस प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान ने सौधी अरब को वन ट्रिलियन की अर्थववस्था बनाने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई है उन्होंने सौधी अरब को पूरी दुनिया के लिए खोल दिया है वो सौधी को एक उदारबादी देश बना रहे हैं हालांकि उनकी सबसे बड़ी ताकत उनके तेल के कुए है सौधी अरब दुनिया में कच्चे तेल का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है सल्मान के नेतरतु में सौधी ने पिछले 10 साल में अपना तेल का कारोबार कई गुना बढ़ाया है जिसकी वजह से वो वन ट्रिलियन की अर्थववस्था बनने वाले हैं योगी भी यूपी को वन ट्रिलियन डॉलर की अर्थववस्था बनाना चाहते हैं लेकिन ये इतना आसान नहीं है यूपी आज जहां खड़ा है वहां साओधी अरब 20 साल पहले खड़ा था 2002 में साओधी अर्थववस्था 200 बिलियन डॉलर के करीब थी लेकिन आईमेफ की ताजा रिपोर्ट के मताबिक 2022 में वो वन ट्रिलियन पहुँचने वाला है यानि अपनी अर्थववस्था को 5 गुना करने में उसे 20 साल का वक्त लगा है वन ट्रिलियन के कलब में शामिल होने वाली वो दुनिया की अठारवी सबसे बड़ी अर्थववस्था है खास बात ये है कि साओधी अरब ने पिछले 3 साल में अपनी अर्थववस्था को 700 बिलियन डॉलर से 1 ट्रिलियन पहुचा दिया है यानि जीडिपी में 3 साल में 300 बिलियन डॉलर की बढ़ात योगी भी इसी तेजी से 1 ट्रिलियन के कलब में शामिल होने का सपना देखते हैं दिखिए मेरा मानना है कि साओधी अरब एक अलग तरीके की अर्थवस्था है और उत्तर प्रदेश एक अलग तरीके की अर्थवस्था है अग्रिकल्चर और उसके उपर आधारित जो उद्योग हैं जा छोटे जो उद्योग दंदे हैं उनके उपर उत्तर प्रदेश की एकोनोमी चल रही है और वो जो विस्तार अगर उत्तर प्रदेश की एकोनोमी में आएगा इनीक शेत्रों पर फोकस करते हुए आएगा उत्यप्रदेश के पिछले पांच साल के बजट को अगर देखा जाए तो यह असंभव सा लगता है लेकिन साओधी अरब के उधारन को देखकर नामुम्किन भी नहीं लगता कि तेरे जनू से नतीजा जरूर निकलेगा इसी स्याह समंदर से नूर निकलेगा यूपी के वित्यमंत्रे सुरेश खन्ना का ये शेर काफी होसला दिलाता है वो भी जामते हैं कि यूपी को वन ट्रिलियन डॉलर की अर्थवस्था बनाना आसान नहीं है लेकिन यूगी आदितनात सरकार इस असंभव से देखने वाले लक्ष को पूरा करने के लिए बड़े कदम उठा रही है खास ताओर से इस बार जो बजट पेश किया गया है उसमें यूगी सरकार ने खर्च बढ़ाने का ऐलान किया है खर्च बढ़ाने का मतलब है अर्थ ववस्था में ज्यादा पैसा निवेश करना और इसके जरिये लोगों के हाथों में ज्यादा पैसा पहुचाना इस बार यूपी के बजट का आकार 6,15,000 करोड रुपे है ये यूपी के इतिहास का सबसे बड़ा बजट है पिछले साल यूपी का बजट 5,50,000 करोड रुपे था बजट के बड़े होने से ज़्यादा मैत्पूर्ण चीज होती है कि सरकार निवेश कहां कर रही है ये जब बजट है एक तरीके से वो लेखा जोखा है सरकार की आएका और व्याईका व्याई कहां हो रहा है क्या व्याई राजा सुखर्च है जिसमें कोई नई चीज क्रियेट नहीं हो रही है तनखाओं पे जा रहा है, सबसेड़ी पे जा रहा है योगी आदितनाथ ने यूपी को एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थववस्था बनाने के लिए दो हजार सब्ताइस तक का समय तै किया है यानि अगले पांस साल में उन्हें ये लक्ष किसी भी तरह हासिल करना है फिलहाल यूपी की अर्थववस्था करीब 220 बिलियन डॉलर यानि करीब 17 लाग करोर रुपे की है अगले पांस साल में इसे पांच गुना बढ़ाकर एक क्रिलियन डॉलर बनाने का लक्ष है यानि 75 लाग करोर रुपे की अर्थववस्था बनाना है ये टार्गिट बेहद मुश्किल रहने वाला है क्योंकि 2014 में यूपी की अर्थववस्था थी 9 लाग करोर रुपे की जो अभी यानि 2022 में बढ़कर 17 लाग करोर तक पहुंची है यानि पिछले आच साल में यूपी की अर्थववस्था सिर्फ दो गुनी हो पाई है ऐसे में सिर्फ पांक साल में एक ट्रिलियन डॉलर यानि 75 लाग करोर रुपे की अकॉनोमी को हासिल करना बेहद मुश्किल दिखता है तो लक्षे को बढ़ा रखना कोई गलत बात नहीं है वो एक अच्छी बात है आपका लक्षे बढ़ा होगा तो अगर पांज गुना नहीं बढ़ेगी हो सकता है तीन गुना बढ़ जाए ठीक है तो यह डिपेंट करेगा कि एक तो देश की ओवराल एकोनोमी किस तरफ जा कोनों के बावजूद यूपी देश की नंबर वन एकॉनमी नहीं है जी एसडीपी आनि राज्यों की जीडीपी के आधार पर उत्तर प्रदेश देश में फिलाल तीसरी सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता है नंबर वन पर महारास्त महाराश्रू की जगा लेने के लिए यू सद इंडस्टी का हिस्सा है यही वजा है कि आज वो देश में सबसे बड़ी अर्थ ववस्ता है फिलहाल महाराश्रू 430 बिलियन डॉलर यानि 32 लाग करोड के साथ पहले नंबर पर है 297 बिलियन डॉलर यानि 22 लाग करोड के साथ तमिलनाडू दूसरे नंबर पर है इसका टूरिस्म सेक्टर महाराश्र के बहुत बहुत बेहतर बहुत तेजी से बिक्सित हो रहा है खास तरफ़ जो हमारा कल्चिरल टूरिस्म है वो चाहे बुद्धिस सरकीट रूप में हो चाहे आप अयोध्या वारणसी आप मतुरा या नैवी सारणी या गोरच्छी को देख लेते हैं तो यह सारी चीजें कहीं न कहीं हमारे ग्रोथ इंजिन को और मजबूत करते हुए नजा आ रही है यूपी को महराश्र से आगे निकलने और दोहजार सताइस तक इस लक्ष को हासिल करना होगा इसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर में निवेश सबसे एहम हो ने बाला है यूपी में हाईवे फ्रेट कोरिडर और स्मार्ट सिटी के निर्मान में तेजी लाने के लिए इस बार योगी सरकार ने बजट में बड़े खज का एलान किया है वित्यमंत्री सुरेश खना ने बजट में मल्टी मोडल ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर तो इसलिए कुछ मामलों में उत्तरप्रदेश वहां से सीख सकता है और उसके पहले ही वो काम कर भी चुका है उत्तरप्रदेश को एक ट्रिलियन डॉलर की एकॉनमी का रोड मैप क्या है इसका प्लान भी जून में सामने आ जाएगा इसके लिए जिन जिन संस्थाओं ने अपने प्लान भेजे हैं उन्हें इसी महीने के अंत में शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा इसके बाद उन में से सरकार को जिसका भी प्लान बसंद आता है उसे आगे का ब्लूप्रिंट बनाने की जिम्मेदारी दी जाएगी बाबा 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 पोडिया सी शीटी जानी ना कोडिया सी कांप है जाएगी कांप है जहर आंगरे दी लागे है कोडिया सीटी वो बहुत दूर है पूरिया सिर्टी दुनिया कमाल दूने कुछ ग्लोब बड़े होगे है कूरिया सिर्टी का है प्रोफेसल साप को पता होगा वह जो तो यह चोटा वाला ग्लोब लबता है और अधा पता नहीं तेरी बेटी से जाके मिल लो शायद उसे मालो हाई बाबा ने पेचाई अधायए कुरिया सिर्टी वो के? यह जो तुमी यहाँ अधाया कुरिया सिर्टी ABP News आपको रखे आगे